गुड मॉर्निंग क्लास टेंथ इससे पहले हमने वीडियोस में ज्योग्राफी को लेकर फ़र्स्ट चैप्टर अपना कंप्लीट किया है और आपने उन सब में शॉर्ट क्वेश्चंस तैयार करे होंगे। जो लेंथी क्वेश्चंस हैं उनको हम बाद में क्लास में देखेंगे। अब देखिए, अब आ जाइए आप अपनी हिस्ट्री के फ़र्स्ट चैप्टर की ओर, ठीक है? जो इससे पहले काम कर रहे थे वो ज्योग्राफी का था और अब जो आज से जो क्लासेस हैं वो होंगी हिस्ट्री की फ़र्स्ट चैप्टर, ठीक है? हिस्ट्री जो आपकी सब्जेक्ट है उसका जो फ़र्स्ट चैप्टर है उसके बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करते हैं और कोशिश करते हैं सीखने की जो भी इस चैप्टर में है। तो आज का जो पहला चैप्टर है आपका वो है यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, ठीक है? तो इससे जानने से पहले हम ये जानेंगे कि राष्ट्रवाद आखिर में है क्या, ठीक है? किसे आप राष्ट्रभक्ति कहोगे, किसे आप राष्ट्रवाद कहोगे। तो देखिए, अगर इसको साधारण भाषा में समझा जाए, ठीक है, अगर हम इसको बहुत ही साधारण तरीके से देखें, अगर आपसे कोई पूछे कि राष्ट्रवाद क्या है, ठीक है, तो राष्ट्र के प्रति जो अपना समर्पण है, ठीक है, राष्ट्र के प्रति जो अपना समर्पण भाव है, ठीक है, और एक सम्मान है अपने राष्ट्र के प्रति होता ही है हमें, है ना, चाहे हम डिफेंस में ना भी हों फिर भी अपने देश के लिए हमारा एक अपना समर्पण है और अपना एक सम्मान है, ठीक है। तो हम हमेशा यही कोशिश करते हैं कि पूरा विश्व तो बढ़े ही, पर हमारा जो राष्ट्र है वो भी आगे बढ़ता जाए, वो कभी भी पीछे ना रहे, ठीक है। तो यही जो भावना हम सबके अंदर है ये कहलाती है राष्ट्रवाद की भावना। जब पुराने समय में देखें कि हम क्या थे, औपनिवेशिक थे, हम गुलाम थे, तब भी लोगों में ऐसे राष्ट्रवाद की भावना का जागरण हुआ और उसी का परिणाम था हम जो हमें आज़ादी मिली, ठीक है। अगर राष्ट्रभक्ति नहीं होती, अगर सब में मनुष्य में अपना ही निजी स्वार्थ होता, तो आज भी हम क्या रहते, गुलाम रहते, है ना। क्योंकि हमारे अंदर राष्ट्रभक्ति थी, राष्ट्र के प्रति हमारा समर्पण रहा, इसीलिए हम अपने राष्ट्र को आगे बढ़ाने के लिए कार्य करते हैं, ठीक है। तो ऐसा ही जो राष्ट्रभक्ति है वो आई यूरोप के लोगों में, ठीक है। यूरोप भी बहुत ही औपनिवेशिक रहा, हर किसी से लड़ा रहा, अलग रहा। तो क्या हुआ कि यूरोप में जो है राष्ट्रवाद का उदय हुआ। कैसे ऐसी चीज़ें सामने आई कि यूरोप ने अपने अंदर राष्ट्रभक्ति की जो भावना थी उसका जागरण किया, ठीक है। आप देखते हैं, अगर आप देखें कि 1941 48 की बात है, कब की बात है, 1940 सॉरी 1848 की बात है, 1848 की बात। एक पेंटर रहे जिनका नाम था सॉरियो, ठीक है, जिनका नाम क्या था, सॉरियो। इनका पूरा नाम फ्रेडरिक सॉरियो है। इन्होंने जब राष्ट्रवादी की भावना कम ही जागृत हो रही थी, तभी इन्होंने अपनी एक पेंटिंग के माध्यम से यूरोप की जो भविष्य है, यूरोप का जो भविष्य है वो बताने की कोशिश करी। और जो इनकी पेंटिंग थी, जो इनकी चित्र था, वो बहुत ही फेमस हुआ। यही जो आपकी बुक में पहला चित्र दिखाया गया है, ये है फ्रेडरिक सॉरियो द्वारा बना गया 1848 का पेंटिंग, ठीक है।
इसमें देखिए, इसमें क्या था, इसमें यूरोप और अमेरिका के लोग दिखाए गए थे, ठीक है। सबसे पहले आप ध्यान रखिए फर्स्ट पार्ट इस पेंटिंग का जो ये लिबर, लिबर्टी है, ठीक है, ये जो स्टैचू है वो दिखाया गया फर्स्ट पार्ट में, जिसमें दिखाया गया कि अगर आपने हमने नाइन्थ में पढ़ा था फ्रांस की क्रांति में जब राष्ट्र का प्रतीक दिया तो मारियान और जर्मेनिया जैसी जो महिलाएँ थी उनके रूप में राष्ट्रवाद को दिखाया गया। तो ये भी जो स्टैचू है वो भी क्या है, एक स्त्री का स्टैचू था। इनके एक हाथ में मशाल थी, ठीक है, और दूसरे हाथ में अध्यादेश था, यानी कि कानून थे, ठीक है। तो ये जो स्टैचू था वो किसको प्रदर्शित कर रहा था कि एक हाथ में तो मशाल है यानी कि उजाला है, और दूसरे हाथ में अध्यादेश यानी कि अब देश में कुछ कानून बनेंगे, उसका अध्यादेश इन्होंने पकड़ा हुआ था, ठीक है। ये क्या है, काल्पनिक चित्रकार है, चित्रकार की जो चित्रकारिता है वो है, ठीक है, पेंटिंग है। तो इसमें आप देखेंगे फर्स्ट पार्ट तो देख लिया आपने क्या दिखाया गया था, ये जो मूर्ति है वो दिखाई गई थी जो स्वतंत्रता का प्रतीक थी, इनके एक हाथ में मशाल थी और दूसरे हाथ में अध्यादेश था। यहीं पर हम देखेंगे कि जो यूरोप और अमेरिका के लोग हैं ये इसके पास आते हुए नजर आ रहे थे एक लाइन में, ठीक है। Second part of this painting कि ये जो अमेरिका यूरोप के लोग हैं वो सभी साथ मिलकर किसकी ओर आ रहे हैं, लिबर्टी ऑफ फ्रीडम की ओर आ रहे हैं, यानी कि स्वतंत्रता की ओर आ रहे हैं, ठीक है। मैसेज देखिए पेंटिंग के पीछे का। थर्ड में उन्होंने फिर दिखाया कि ये सारे जो लोग हैं वो कहाँ पे आ रहे हैं, स्वतंत्रता की मूर्ति की ओर आ रहे हैं। अगर आप और भी ध्यान से देखें तो यहाँ पर कुछ बिखरे हुए अवशेष पड़े हुए हैं, ठीक है, टूटे हुए खंडर पड़े हुए हैं, जिन्होंने इसको क्या कहा, निरंकुशवादिता का ये क्या थे, अवशेष थे, ठीक है। और चौथी चीज़ में इन्होंने ये भी कहा कि कुछ लोग जो हैं वो फ्रांस के जो लोग हैं वो झंडे लेकर इनके पास आ रहे हैं बैक साइड की ओर से, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये कहने का मतलब है कि जो फ्रांस है उसे अभी अभी स्वतंत्रता मिली है, इसलिए अभी भी उनके हाथों में क्या है, झंडे हैं। चौथी चीज़ उन्होंने दिखाई कि जो पूरा आसमान है वहाँ पे दैवीय चीज़ें हैं जो इस पूरी स्वतंत्रता का, जो पूरे इस राष्ट्रवाद, जो सब एक साथ मिलकर स्वतंत्रता की ओर आ रहे हैं, उन सबको अपना आशीर्वाद दे रहे हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही फेमस पेंटिंग है। अगर बात करते हैं राष्ट्रवादिता की यूरोप में, फ्रेडरिक सॉरियो द्वारा देखिए बनाई गई। चार पार्ट इस पेंटिंग के रहे। चार पार्ट कौन कौन से रहे फिर से एक बार देख लो। पहले तो आप किसके बारे में जानेंगे कि पहला पार्ट क्या था इस पेंटिंग का, कि उन्होंने एक स्टैचू ऑफ फ्रीडम बनाई जिसके एक हाथ में मशाल थी, दूसरे हाथ में अध्यादेश था, ठीक है।
ये इस पेंटिंग का पहला भाग था, जिसमें उन्होंने दिखाया कि एक दिन ऐसा होगा कि सभी के पास क्या होगी, स्वतंत्रता होगी, अपने कानून होंगे। दूसरी चीज़ इन्होंने ये दिखाया कि जो अमेरिका और यूरोप के लोग हैं, वो इस प्रतिमा की ओर आ रहे हैं, ठीक है, इस प्रतिमा की ओर आ रहे हैं, इसका मतलब कि उनको भी स्वतंत्रता मिलने वाली है। तीसरी चीज़ इन्होंने दिखाई कि कुछ अवशेष पड़े हुए हैं, यानी कि ये अवशेष थे अब तक चल रही निरंकुशवादिता का, जो भी अपने मन से कार्य हो रहे थे, बिना किसी के सुपरविज़न के या बिना किसी के अंकुश के जो भी कार्य होते हैं अपने मनमाने, उन्हें हम निरंकुशवादिता कहते हैं, ठीक है। जब दूसरों का हित ना देखकर केवल अपने हित के बारे में बात की जाए, वो होती है निरंकुशवादिता। जो ये अवशेष दिखाए गए हैं, ये इसी का एक प्रमाण है कि अब ये जो निरंकुशवादिता है ये पूरी तरीके से तोड़ दी, तोड़ दी गई है, ठीक है। अगर आप मूर्ति के फोर्थ पार्ट देखें तो यहाँ पर भी कुछ लोग हैं जिन्हें समझा जाता है कि फ्रांस के लोग हैं, इनके हाथ में अभी भी काले झंडे हैं जो विरोध कर रहे हैं स्वतंत्र निरंकुशवादिता का, और कहाँ की ओर आ रहे हैं, स्वतंत्रता की ओर आ रहे हैं, ठीक है। तो ये जो पूरी पेंटिंग है और लास्ट जो पार्ट इसका बचता है एक सुपर नेचुरल एलिमेंट, यानी कि उनका जो दैवीय प्रभाव था उनके ऊपर उसका, कि इन सब की जो प्रूफ है, यानी कि इन सब का जो गवाह है वो कौन है, ऊपर जो देवी देवता हैं या फिर एंजल्स हैं, जिस भी धर्म से वो रिलेट करते हैं, <clears throat> तो वो सारे इस चीज़ के दर्शक बने हुए हैं। और एक बहुत ही खुशनुमा जो है वो माहौल बना हुआ है यूरोप में, ठीक है। तो इससे ये पांच भागों में बटी पेंटिंग से यूरोप का जो पूरा राष्ट्रवाद था वो उन्होंने अपनी समझ के अनुसार अपनी इस पेंटिंग में डाल दिया, ठीक है। आप चाहें तो अगर बुक्स हैं तो आप इसे बहुत अच्छे से देख सकते हैं, ठीक है, वरना इन पूरी पेंटिंग्स में आप और भी बढ़िया तरीके से इसको समझ सकते हैं, ठीक है। देख लीजिए फर्स्ट पार्ट आपका क्या बताया था मैंने अभी कि मूर्ति है, ठीक है, ये रहा आपका फर्स्ट पार्ट। सेकंड पार्ट जो ये अमेरिका और यूरोप के लोग हैं वो इसके पास आ रहे हैं। तीसरी चीज़ हमारी थी ये जो अवशेष पड़े हुए हैं नीचे, ये निरंकुशवादिता का अंत है, ये दर्शा रहे थे। चौथी चीज़ ये बता दी कि फ्रांस के लोग अभी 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 यहाँ पे पहुँच रहे हैं, यानी कि अभी अभी ही उन्हें स्वतंत्रता प्राप्त हुई है। फिर ऊपरी जो आकाश वाला सीन है वो आप इसमें क्लियरली देख सकते हैं कि इन सारे जो पूरा हमारा स्वतंत्रता रही यूरोप की, या ऐसा होगा भविष्य में, इन सब के गवाह बने हुए हैं। तो ये सिक्स पार्ट में ये पेंटिंग को उन्होंने बनाने की कोशिश करी, ठीक है। इसके बारे में नीचे लिखा हुआ है, नीचे डिटेल दी गई है, जो भी मैंने समझाया उसमें डिटेल दी गई है, आप इसे पढ़ सकते हैं, ठीक है। और यही बात जो मैंने अभी समझाई है वो चीज़ इसमें दिखाई गई है, तो आप इसे अभी घर पे पढ़ सकते हैं। बात वही है, शॉर्ट क्वेश्चंस बनाते चलिए, ठीक है। जो भी क्वेरीज होती हैं, जो भी क्वेश्चंस होते हैं, आप पर्सनल मैसेज में दे सकते हैं।